एक्सरसाइज 11.1 का क्वेश्चन नंबर 3 है, construct a triangle with side 5 centimetre, 6 centimetre and 7 centimetre and then other triangle whose sides are seven by five of the corresponding side of the first triangle. ठीक है, हमको एक सिमिलर ट्रायंगल ड्रॉ करना है। पहले हमको एक सिंपल ट्रायंगल बनाना है, 5 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर, 7 सेंटीमीटर से एक ट्रायंगल ड्रॉ करना है। फिर इसके करस्पॉन्डिंग यानी एक सिमिलर ट्रायंगल ड्रॉ करना है जिसकी साइड्स इस ओरिजिनल ट्रायंगल की क्या होंगी, सेवन बाई फिफ्थ होंगी। ठीक है, तो पहले हम कितने सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, 5 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। आपके ऊपर चॉइस है, आप तीनों में से किसी भी लाइन को ड्रॉ कर सकते हो, ये जरूरी नहीं होता पहले को ही ड्रॉ करना, ठीक है। और मैं इसमें स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन नहीं लिखूंगा क्योंकि स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन वही होता है जो हम लिख कर रहे होते हैं, ठीक है। तो उसको लिख के लेंथी बनाने की जरूरत नहीं है। जस्टिफिकेशन इसमें लिखा जाएगा, जस्टिफिकेशन करेंगे और कंस्ट्रक्ट करेंगे, ठीक है। स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखने की जरूरत नहीं है, मैं नहीं लिखूंगा, आप पेपर में जरूर लिखेंगे, ठीक है। तो जो जो कर रहे हैं वही लिख देना होता है। जैसे फर्स्ट हम ड्रॉ करेंगे कितनी, ए बी लाइन 5 सेंटीमीटर की, draw a line A B equal to 5 centimetre, जो जो कर रहे हैं वो लिख दो, ठीक है। तो पहले 5 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, ये रही 5 सेंटीमीटर, ये आपने एक 5 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर दी और इसको नाम दे दो आप ए बी, ठीक है। इसका नाम है ए बी, ठीक है। अब आप क्या करोगे, आपको ट्रायंगल फॉर्म करना है क्लियरली। तो दूसरी साइड क्या है, 6 सेंटीमीटर, सीधे 6 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ नहीं करते थे, ठीक है। 6 सेंटीमीटर हम रेडियस का क्या करेंगे, एक आर्क ड्रॉ करेंगे। तो 6 सेंटीमीटर मेजर कर लेते हैं, किससे, कंपास से आप 6 सेंटीमीटर मेजर करोगे, यहाँ पे 6 सेंटीमीटर इसको मेजर कर लो, ऐसे रखो इसको, इसको ओपन करो कहाँ तक, ताकि 6 हो जाए, ठीक है। ये बहुत बारीक काम होता है अच्छे से। तो अब क्या करोगे आप, ए पॉइंट से कट लगा दोगे एक 6 सेंटीमीटर का, ठीक है। ऐसे ही दूसरी साइड क्या है, 7 सेंटीमीटर, तो आप 7 सेंटीमीटर फिर से मेजर करोगे और 7 सेंटीमीटर का बी पॉइंट से कट लगाओगे और जहां पे ये दोनों एक दूसरे को कट करेंगे उसको मिला दोगे, ठीक है। ठीक लग रहा है, बी पॉइंट पे रखो इसे और ये कट लगा दो, तो ये पॉइंट मिला आपको सी, ठीक है। ये सी पॉइंट मिला है, तो इसे मिला देते हैं एक बार ए से एक बार बी से, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है, थोड़ी नीचे ड्रॉ करनी थी लाइन, क्योंकि जो सिमिलर ट्रायंगल बनेगा ना वो बड़ा बनेगा। क्योंकि कैसे पता चल रहा है मुझे बड़ा बनेगा, क्योंकि ये जो रेशियो दे रखा है वो सेवन बाई फाइव है, न्यूमरेटर बड़ा है, इसका मतलब ट्रायंगल बड़ा बनने वाला है, यानी बाहर जाने वाला है, ठीक है। तो मैं इसको संभाल सकता हूँ, मेरे पास एक ऑप्शन है अभी संभालने का, ठीक है। उस ऑप्शन से मैं इसको बचा सकता हूँ अभी भी। तो ये लाइन जाएगी थोड़ा बाहर यहाँ से, और इस पॉइंट को यहाँ मिला लेते हैं, ठीक है।
ये मिला दिया। और इस पॉइंट को क्या कह दोगे आप, सी पॉइंट है ये, ये जो पॉइंट है आपका सी पॉइंट है। अब आप क्या करोगे, ए पॉइंट पे एक्यूट एंगल वाली लाइन ड्रॉ करोगे। एक्यूट एंगल मतलब 90 डिग्री से कम, तो नॉर्मली ये लाइन है तो ऐसे ड्रॉ करते हैं तो 90 डिग्री बनता है, तो इसको थोड़ा सा अंदर को बेंड कर दो एक्यूट एंगल, ठीक है। तो ये ड्रॉ कर देता हूँ एक्यूट एंगल की लाइन, एक्यूट एंगल ड्रॉ कर दिया मैंने। अब मुझे कितने कट लगाने ये डिपेंड करता है मैक्सिमम वैल्यू पे, ठीक है। इस पे जैसे हम कट लगाते थे जब वो लाइन सेगमेंट को डिवाइड करना था, उसमें क्या करते थे हम दोनों को ऐड करते थे। दोनों को ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ये सिमिलर ट्रायंगल वाला क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें ऐड नहीं किया जाता। इसमें जो मैक्सिमम वैल्यू होती है उतने कट, कितने कट लगाने, सेवन। मैं कट अगर ना छोटे छोटे कर दूँ ना, बहुत कम कट अगर मेरे बहुत कम होंगे ना, यहाँ पे जो वैल्यू आएगी ना वो नज़दीक आएगी, ताकि मुझे यहाँ लिखे हुए में ना जाना पड़े, ठीक है। तो मैं इसको अभी भी बचा सकता हूँ, मेरे पास ट्रिक है। मैं क्या करूँगा, सेवन कट लगाऊंगा। आपने कोई भी डिस्टेंस की आर्क लेनी है और कट लगाना शुरू करना है कहाँ से, ए पॉइंट पर रखो, ठीक है। ए पॉइंट पर रखा आपने, ए पॉइंट पर रखा पहला कट, इसको कहोगे ए वन, जो पहला कट है। फिर इस पे रख दो अब ए, एक मिनट, हाँ, ए टू, ऐसे दूसरे पे रखोगे ए थ्री, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। ए वन पे रखो ए टू बनेगा, ए टू पे रखोगे ए थ्री बनेगा, ए थ्री बन गया है तो ए थ्री पे रखो ए फोर बनेगा, ए फोर पे रखोगे ए फाइव बनेगा, ए फाइव पे रखोगे ए सिक्स और ए सिक्स पे रखोगे ए सेवन, ठीक है। दिख नहीं रहा है तो इसको थोड़ा सा ऐसे एडजस्ट कर लेते हैं। ये ए सेवन हो गया, तो इसका नाम रख लेते हैं हम। ये ए था तो ये बनेगा A one, A two, A three, A four, A five, A six and A seven, ठीक है। क्यों सेवन कट क्यों लगे, क्योंकि जो मैक्सिमम वैल्यू होती है उतने, सेवन बाई फाइव था तो इसलिए सेवन कट। अब हम क्या करेंगे, अब मुझे ये समझ में आना चाहिए जो मैंने आपको बात बताई, क्या बताई कि जो ट्रायंगल बनेगा ना वो क्या बनेगा, बड़ा बनेगा। क्यों, कैसे पता चला मुझे बड़ा बनेगा, जो रेशियो था वो क्या था सेवन बाई फाइव, तो क्लियरली इसकी वैल्यू ना ग्रेटर देन वन है। अगर वैल्यू ग्रेटर देन वन होती है आपको समझ में आता है तो ठीक है, नहीं तो आप ये सोचो न्यूमरेटर बड़ा है तो डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर बड़ा है तो ट्रायंगल बड़ा फॉर्म होगा। बड़ा कैसे फॉर्म होगा, ये ओरिजिनल ट्रायंगल ही है, तो इसका मतलब जो ट्रायंगल दूसरा ट्रायंगल होगा वो इसके बाहर जाएगा। बाहर जाने के लिए इसका मतलब आपको ना ये इस लाइन को एक्सटेंड करना पड़ेगा, क्योंकि ट्रायंगल बड़ा बनने वाला है। तो आप क्या करोगे, लाइन को एक्सटेंड करोगे, ठीक है। इस लाइन को क्या कर दिया आपने, एक्सटेंड कर दिया आगे को, ठीक है। अब क्लियरली अगर आप इससे पहले वाले क्वेश्चन में जो देखा होगा आपने सेकंड क्वेश्चन में, हम लास्ट पॉइंट को ना जो सेवन होता है उसमें थ्री था, उसको हम यहाँ से यहाँ मिला देते हैं। अब अगर आप उसको एक्चुअल में यहाँ से यहाँ मिला दोगे, आपके पास दूसरा पॉइंट क्या है, ए फाइव है, ठीक है, फाइव है, तो फाइव वाले को कहाँ मिलाओगे, ठीक है। तो वो दिमाग लगता है ऑटोमेटिकली, जब आप करोगे ना आपको भले ही कंफ्यूजन हो, लेकिन कॉमन सेंस है ना अगर मैथ में, तो आपका काम आसान हो जाएगा। क्यों? आप कहोगे फाइव भी तो मिलाना है मुझे, अगर मैं ए सेवन को यहाँ लास्ट पॉइंट से मिला दूंगा तो मेरा तो काम खराब हो गया, क्योंकि मुझे पता है ट्रायंगल बड़ा बनने वाला है, ट्रायंगल बड़ा बनने वाला है, दूसरे पॉइंट को कहाँ मिलाऊंगा, मैं यहाँ मिलाऊंगा तो ट्रायंगल छोटा बन गया, अंदर बन गया। तो मैं ना ए फाइव को क्या करूंगा, बी पॉइंट से मिलाऊंगा, ठीक है। किसको मिला रहा हूँ, ए फाइव को। ये ना कॉमन सेंस होता है इसमें, तो बस दिमाग लग रहा होता है, कॉन्सेप्ट तो है ही लेकिन दिमाग भी है। सिंपल सा कॉमन सेंस लगाओगे आप, इसको यहाँ से यहाँ मिला दोगे। क्यों मिलाया आपने कहा ट्रायंगल बड़ा फॉर्म होने वाला है, तो ये यहाँ मिलेगा। नॉर्मल सिचुएशन में हम लास्ट पॉइंट को यहाँ मिलाते हैं, ठीक है। अब इस पॉइंट को क्या करेंगे, यहाँ रैंडमली थोड़ा मिला देंगे, पकड़ा और ऐसे खींच दी लाइन ना। कॉन्सेप्ट क्या था, कॉन्सेप्ट ये था जो लाइन आपने मिलाई बी से, एंड पॉइंट से जो मिलाई, उसके पैरेलल लाइन ड्रॉ करते हो, तो सेम कॉन्सेप्ट, इसके पैरेलल लाइन अब यहाँ ड्रॉ करोगे। नॉर्मल सिचुएशन यहाँ की पैरेलल लाइन यहाँ ड्रॉ कर देते, अब यहाँ की पैरेलल लाइन आप यहाँ ड्रॉ करोगे, कॉन्सेप्ट वही चल रहे हैं उतनी देर से, ठीक है। तो अब पैरेलल लाइन का प्रोसेस क्या है, आप एक आर्क लेते हो, रैंडम आर्क, ठीक है, आपके ऊपर डिपेंड करता है जितना लेना चाहो, ठीक है। ये आपने एक आर्क ए फाइव पे रख के ड्रॉ कर दी। अब इसको चेंज नहीं करना, अब आप इसको ए सेवन पे रखोगे। गुड, मैंने इसको ए सेवन पे रखा, ये ड्रॉ कर दी। अब आप ए फाइव को मेजर करोगे, क्योंकि A five, A five B already draw की हुई है, इसको मेजर करोगे कि ये कितनी है। एक्चुअल में ना हम ये जो मेजर कर रहे हैं ये एंगल मेजर कर रहे होते हैं, बस हमको एंगल का नाम नहीं पता होता है, हम मेजर करते हैं और उतना ही ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से रखा, इसको मेजर किया, हमने कहा ये इतना है, बस ये भी इतना ही होना चाहिए, पकड़ा, इसको ड्रॉ कर दिया और इसको मिला दिया, ठीक है। इन दोनों को मिला दोगे वहां ऑटोमेटिकली मिल जाएगा, वहां नहीं सोचना कि कहाँ जा रहा है, ठीक है। तो ये रहा, सही जा रहे हैं हम, तो ये गया यहाँ, ठीक है, यहाँ चले गया। इस पॉइंट को क्या कहेंगे, ये बी है तो इसको कह देते हैं हम बी डैश, ठीक है। अब वही कॉन्सेप्ट है, ये जो पॉइंट मिलता है हमको इस लाइन सेगमेंट पे, हम यहाँ पे अगेन जो लाइन ऑलरेडी ड्रॉ हुई होती है जो साइड, उसके पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करते हैं। वही केस है, पैरेलल ड्रॉ करना है तो हम क्या करेंगे, पहले इसको मेजर करेंगे, भैया आप कितने चौड़े हो, ठीक है, आप कितने हो उतने ही तो हम इसको भी बनाएंगे। हमने कहा कितने हो, उसने कहा भाई नाप लो मुझे, तो हमने पकड़ा और एक आर्क ड्रॉ कर दी, वही आर्क हमने पकड़ के यहाँ भी ड्रॉ कर दी। हमने कहा कितने हो, एक बार नापने तो दो जरा। तो हमने जब मेजर किया ना उसको, तो I think ये ऑलरेडी वही आ रहा है, ठीक है। तो हमको इसको एडजस्ट करने की जरूरत भी नहीं पड़ी, आप आता नहीं है वो आ रहा है, आप एडजस्ट करनी पड़ सकती है सिचुएशन आपको, ठीक है। ये आ गया। अब आप क्या करोगे, इसको, इसको यहाँ मिलाओगे, वो लिखे हुए मैं गया यहाँ, देखो वो पहुंचा वहीं जहाँ मैं इसको नहीं चाह रहा था, ठीक है। उसका कोई काम नहीं है, बस वहां पहुंच गया तो पहुंच गया, आप क्या कर सकते हैं, पहुंच गया ये, ये गलत जगह पहुंच गया, तो इसको मिला दो, ठीक है, यहाँ पहुंचा दो इसको। तो इस लाइन को हमको एक्सटेंड करना पड़ेगा, ये ना लिखे हुए पहुंच गया है, ठीक है, यहाँ इसको अगर आप देख पा रहे हो तो तो हम इसको मिला देंगे यहाँ पे, ठीक है। ये पॉइंट बी डैश है, ये पॉइंट सी है, तो ये पॉइंट क्या होगा, सी डैश। तो इसको हम लिख देते हैं सी डैश, यहाँ पे आया सी डैश, ये पॉइंट, ठीक है, समझ में आ रहा होगा, ठीक है, कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। तो ये हो गई हमारी सिचुएशन। तो हमारा जो ट्रायंगल फॉर्म हुआ ना, ये ओरिजिनल ट्रायंगल क्या था, ए बी सी, और जो सिमिलर ट्रायंगल फॉर्म हुआ वो हुआ A B dash C dash. अब हमको क्या करना है, इसका जस्टिफिकेशन। जब हम जस्टिफिकेशन करेंगे, हमारी ट्रिक क्या है, ट्रिक ये है, हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो सिंपल सा है। ये मैंने ना जानबूझ के किस रेशियो में डिवाइड किया है, सेवन बाई फाइव, ये मैंने खुद किया है कंस्ट्रक्शन से, तो मैं इसको कह सकता हूँ। सपोज ये जो आपने आर के लिए, आपको नहीं पता कितनी ली है, लेकिन एज्यूम कर लो एक्स थी, आपको नहीं पता एक्स मान लो, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी, एक्स, एक कट लगाया एक एक्स, दो कट लगाया टू एक्स, तीन कट लगाया थ्री एक्स, तो फाइव कट में कितने का एक्स हो जाएंगे, फाइव, और सेवन कट में सेवन एक्स। तो जब ए ए सेवन रखोगे, ए ए सेवन की लेंथ कितनी होगी, सेवन एक्स, मानते हो नहीं मानते हो? यहां से अगर एक्स मानते हो, आपको पता नहीं है लेंथ जो आपने मेजर की थी, नहीं एक्स मान लोगे तो ए सेवन, ए से ए सेवन तक कितने एक्स हो जाएंगे, सेवन, तो सेवन एक्स हो जाएगा, और ए से ए फाइव तक फाइव एक्स। तो ए, अगर आप इसको ऐसा लिखोगे, A A seven divided by A A five, आप कहोगे ए से ए सेवन तक कितने एक्स आए, सेवन एक्स, ए से ए फाइव तक कितना है, फाइव एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल आउट किया, रेशियो कितना आया, सेवन बाई फाइव। ये बाई कंस्ट्रक्शन में इसको A A seven divided by A A five लिखूंगा तो उसको ऑटोमेटिकली सेवन अपॉन फाइव लिखने वाला हूँ, ठीक है, इसमें जब जस्टिफिकेशन करूंगा तो मेरी ट्रिक क्या है, ये जो ट्रायंगल दिख रहा है देखो ए बी ए फाइव, ठीक है, ए बी ए फाइव एक ट्रायंगल है और A B dash A seven दूसरा ट्रायंगल है, तो ये दोनों ट्रायंगल ना सिमिलर हो जाएंगे, ठीक है। कैसे करूंगा सिमिलर, ये जो एंगल दिख रहा है आपको, ये दोनों लाइन पैरेलल है, मैंने कंस्ट्रक्शन से ड्रॉ किए हैं, ये ए फाइव बी और ए सेवन बी डैश, ये मैंने कंस्ट्रक्शन से दोनों लाइन पैरेलल की है। तो ये सिचुएशन ना ऐसी है, जब दो लाइन पैरेलल होती हैं उसको एक थर्ड लाइन कट करती है, तो ये जो एंगल होते हैं ये इनको कहते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल। और ये ना पैरेलल लाइन के केस में अगर ये पैरेलल लाइन का सिंबल होता है, ये दोनों लाइन पैरेलल हैं तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल आपस में इक्वल होते हैं। इनको देखो ये पैरेलल है, इसको एक थर्ड लाइन कट कर रही है, तो ये एंगल और ये एंगल क्या होंगे आपस में इक्वल होंगे बाय करस्पॉन्डिंग, तो ये एंगल इक्वल हो गए। और ये जो ए है ना इसको देखोगे A five A B angle A आ रहा है और A seven A B dash अभी भी एंगल ए आ रहा है, तो दो ट्रायंगल में दो एंगल आ गए इक्वल, ठीक है। तो बाई ए ए सिमिलरिटी से दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, कॉन्ग्रुएंट। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ, ये करस्पॉन्डिंग एंगल और यहाँ पे ये ऊपर वाला ए, दोनों के लिए क्या हो गया, कॉमन हो गया। तो फिर same A corresponding A similarity triangle से ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, सिमिलर। अगर ट्रायंगल सिमिलर होते हैं करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होता है आपस में इक्वल होता है। तो A A B dash upon A B, ऐसे ही करस्पॉन्डिंग साइड क्या होगी इक्वल। लेकिन गौर से देखोगे जब मैं इसका रेशियो लिखूंगा तो उसमें भी ये वाली साइड आएगी, और जब मैं इस ट्रायंगल के लिए करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो लिखूंगा तब भी ये आएगी। तो ये किसके इक्वल है, अभी अभी सेवन अपॉन फाइव के, तो वो इक्वल हो जाएगी ये और ये इक्वल होंगी, तो ये कितना हो जाएगा सेवन अपॉन फाइव, और ये तो इसके इक्वल था, ये भी कितना हो जाएगा सेवन अपॉन फाइव। तो जो मैं करने वाला हूँ मैंने उसको शॉर्ट में बता दिया है, उसको करके देखते हैं, ठीक है।
जस्टिफिकेशन है हमारा, क्लियरली आपको दिख रहा है। टू प्रूव में क्या करना है, ए बी डैश, ठीक है, ए बी डैश किसके इक्वल करना है, ये साइड इसकी क्या है, सेवन बाई फिफ्थ है, A B dash seven fifth of original side क्या थी, जो ओरिजिनल ट्रायंगल की साइड थी ए बी, ए बी की ये ए सेवन बाई फिफ्थ है। ऐसे ही B C dash, B dash C यहां पहुंच रहा था ऊपर, ये क्या है, इस, इस ओरिजिनल साइड की सेवन बाई फिफ्थ है। ऐसे ही ये, ये side A C dash A C side की सेवन बाई फिफ्थ है। तो क्या करने वाले हैं, ट्रायंगल को पहले सिमिलर करेंगे, ठीक है। तो हम करते हैं ट्रायंगल को सिमिलर। तो बाय कंस्ट्रक्शन दोनों ट्रायंगल, जो ट्रायंगल सिमिलर करने वाले हैं उनको ले लेते हैं। कौन से triangle, in triangle, in triangle A B C, original जो ट्रायंगल था वो दूसरा ट्रायंगल जो हमने सिमिलर ट्रायंगल ड्रॉ किया है A B dash C dash, किसकी बात हो रही है समझ में आ रहा है, A B C A B dash C dash, ठीक है। तो जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया ये एंगल क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है, A B C A B dash C dash corresponding angle आपस में क्यों, क्योंकि ये दोनों लाइन क्या थी, पैरेलल थी, तो ये दोनों एंगल क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो मैं यहां से लिख सकता हूं angle A B C is equal to angle A B dash C dash. कैसे लिखा मैंने, क्योंकि ये क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल है, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते हैं, बिल्कुल होते हैं, हमें पता है, ठीक है, पिछली क्लासेस पढ़ के आए ना हम। तो ऐसे ही अब देखो एंगल ए जिसकी बात मैं कर रहा था, common angle A sorry B A C B dash A C dash, ठीक है। तो B A C is equal to B dash A C dash, ये क्या है, कॉमन एंगल है दोनों के लिए। तो दो ट्रायंगल में अगर दो एंगल इक्वल मिल गए तो वो दोनों ट्रायंगल क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं। Triangle A B C is similar to triangle A dash, A dash नहीं था, B dash C dash, A वाला डैश नहीं है, ठीक है। तो सिर्फ A B dash C dash, A dash नहीं है, पार्ट ही नहीं है ऐसा कोई, ठीक है। ये कैसे हो गया इक्वल, बाई किससे, ए ए सिमिलरिटी से, ठीक है, ए ए सिमिलरिटी से ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, आपस में सिमिलर हो गए। अगर ट्रायंगल सिमिलर है तो उनकी करस्पॉन्डिंग पार्ट का रेशियो क्या होना चाहिए, आपस में इक्वल होना चाहिए। तो पहले आप ए बी ले लो, यहां से ए बी डैश आ जाएगा, तो A B upon A B dash किसके इक्वल होगा, B C upon B dash C dash, B dash C dash is equal to A C upon A C dash, इसके इक्वल होगा। इसको कह दो आप इक्वेशन वन, ठीक है। अब ऐसे ही जैसे इन दोनों को सिमिलर किया, ऐसे ये ऊपर के दो ट्रायंगल सिमिलर किया, ऐसे इन दोनों को भी सिमिलर किया, इसका सेम कॉन्सेप्ट, ये वाला एंगल ए कॉमन होगा, तो इसको जल्दी जल्दी कर लेते हैं। इन ट्रायंगल, क्या दिमाग में इमेज छप गई? इन ट्रायंगल क्या था, ए ए फाइव पे जाओ फिर बी पे जाओ, ऐसे एंड ट्रायंगल, अब ए से ए सेवन पे जाओ और बी डैश पे जाओ, तो एक ए एंगल ना कॉमन था, पहले इसी को लिख दें, ए को बीच में लिख दो, ए फाइव को पहले लिख दो, ए फाइव, ए को बीच में डाल दो, इज इक्वल टू ऐसे ही ए सेवन को पहले लिख दो और ए को बीच में लिख दो, ठीक है, बी डैश, ये क्या है, कॉमन एंगल है, ए वाला एंगल कॉमन हो रहा था, ऐसे ही अब ए फाइव पे एंगल बना दो, यानी इसी का नाम लिख दो A A five B is equal to angle A A seven B dash, ठीक है, समझ में आ रहा है। A A five B A A seven B dash, ये दोनों एंगल करस्पॉन्डिंग एंगल है तो इसलिए इक्वल हो जाएंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स आपस में इक्वल होते हैं जब लाइंस पैरेलल होती हैं। अब क्योंकि दोनों दो ट्रायंगल में दो एंगल इक्वल मिल गए हैं तो वो दोनों ट्रायंगल क्या होंगे आपस में सिमिलर होंगे, तो triangle A A seven B dash similar हो गए बाई किससे, same logic A A similarity से, ए ए सिमिलैरिटी से दोनों ट्रायंगल हो गए सिमिलर। अगर ट्रायंगल सिमिलर है तो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो क्या होगा आपस में, इक्वल होगा, तो करस्पॉन्डिंग साइड क्या होगी, यहीं पे लिख लेते हैं ए बी, जानबूझ के इसको लिख रहा हूं मैं, ए बी हो, हो तो तीन साइड सकती है लेकिन हम दो के ऊपर फोकस करेंगे, A B upon A B dash बनाएंगे, ए बी, ठीक है, ए बी यहां से लिया तो यहां से क्या लूंगा, A B dash is equal to, अब मैं जानबूझ के जो मैंने बात कही थी A five A A five upon A A seven, ठीक है। अब मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि A A five upon A A seven कितना होगा, ए ए फाइव अपॉन इसी का उल्टा कितना होगा आपका सेवन बाई फाइव, यहाँ पे हो जाएगा फाइव बाई सेवन, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं फाइव बाई सेवन। तो हमने थोड़ा ना उल्टा रेशियो लिख दिया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, हम रेशियो को पलट भी सकते हैं ना। तो ये आ गया हमारा, यहां से हम लिख सकते हैं ए, ये था कहाँ गया, A A five A A five A A seven is equal to कितना हो जाएगा फाइव बाई सेवन, ठीक है, ये ऐसा आया।
ठीक है। अब इसको इक्वेशन क्या कह लो, सेकेंड, इसको कह दी थी हमने, इसको इक्वेशन सेकंड कह लो, ठीक है। अब मुझे क्या दिख रहा है, मुझे दिख रहा है A B upon A B dash equal to इसके, और ये खुद कितना है फाइव अपॉन सेवन, ठीक है। इसका मतलब ये सब क्या है, ये इसके इक्वल है और ये खुद कितना हो गया फाइव अपॉन सेवन, तो ये तीनों के तीनों के क्या हो गए फाइव अपॉन सेवन। तो मैं लिख सकता हूँ from equation one and two, ठीक है। यहाँ से इसको ऐसे लिख दो क्योंकि ये A B upon A B dash equal to कितना हो गया, क्योंकि ये इसके इक्वल था और ये खुद किसके इक्वल है फाइव अपॉन सेवन के, तो हम इसको लिख सकते हैं जो हमारा फाइनल था A B upon A B dash is equal to था B C upon B dash C dash is equal to A C upon A C dash. अब क्योंकि ये फाइव अपॉन सेवन के इक्वल है और ये तीनों इक्वल है, तो ये तीनों के तीनों किसके इक्वल हो गए फाइव अपॉन सेवन के। तो यहाँ से मैं क्या लिखने वाला हूँ, A dash A B dash, ठीक है, पहले टर्म को और लास्ट टर्म को इक्वेट करो, ठीक है, पहले टर्म और लास्ट टर्म को इक्वेट करोगे तो ये ए बी डैश कहाँ पहुंच जाएगा, यहाँ, ठीक है, ये ऐसा हो जाएगा A B upon A B dash is equal to five upon seven. जो उल्टा लग रहा था वो सीधा होने वाला है अभी, कैसे, ये सेवन यहाँ जाएगा सेवन, ठीक है, सेवन ए बी, और ये ऊपर फाइव है तो पहुंच जाएगा नीचे, और ये जो ए बी है ये क्या पहुंच जाएगा यहाँ, यहाँ कुछ नहीं बचा है मत सोचना, यहाँ क्या बचे रहेगा वन बचे रहेगा, तो ए बी डिवाइड में तो उधर जाके मल्टीप्लाई, तो यहाँ बन जाएगा ए बी डैश। तो हमको प्रूव करना था ना, जो क्या प्रूव करना था, A B dash equal to seven upon five A B, तो A B dash equal to seven by five A B. अब मैंने एक को लिख दिया, सबको ऐसे लिख सकता हूँ मैं, ठीक है। तो हम क्लियरली यहाँ से ऐसे ही बी डैश सी डैश को लिख सकते हैं सेवन बाई फाइव क्या बी सी, ऐसे ही ए सी डैश को लिख सकते हैं सेवन बाई फाइव ए सी। तो ये क्या हो चुका है, प्रूव्ड हो चुका है। तो फाइनली मैं लिख सकता हूँ हेंस जस्टिफाइड कर रहे थे तो हम जस्टिफाइड लिखेंगे, ठीक है, जस्टिफाइड। उम्मीद करता हूँ आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। Thank you and have a nice day.